Techy Pawan Academy को Subscribe करने के लिए ये बटन दबाएँ।
Welcome students, मेरे चैनल Techy Pawan Academy में आपका फिर से स्वागत है। कंटेंट मतलब Techy Pawan Academy. आज हम बात करने वाले हैं हस्तांतरण आय क्या होती है, जिसे हम हस्तांतरण भुगतान के रूप में भी जानते हैं। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं हस्तांतरण आय के प्रकार कौन-कौन से होते हैं और कैसे राष्ट्रीय आय के विश्लेषण में एक महत्वपूर्ण पार्ट होता है जिसको हम किस प्रकार से छोड़ते हैं और किस कारण से छोड़ते हैं। तो ये हमारी न्यू सीरीज चल रही है समष्टि अर्थशास्त्र की, तो आइए देखते हैं इस वीडियो को। चलिए
स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है हस्तांतरण आय या हस्तांतरण भुगतान। आइए देखते हैं इस संपूर्ण समष्टि अर्थशास्त्र की न्यू सीरीज। हस्तांतरण आय का अर्थ, हस्तांतरण आय को ही हस्तांतरण भुगतान भी कहते हैं। और क्यों कहते हैं? क्योंकि एक व्यक्ति का भुगतान ही अर्थव्यवस्था में दूसरे व्यक्ति की आय होता है, इसलिए हम ऐसा कहते हैं। आय बराबर व्यय होता है। अर्थव्यवस्था में हमेशा क्या होता है? आय बराबर व्यय। तो इसीलिए हस्तांतरण आय और हस्तांतरण भुगतान एक ही शब्द के रूप में प्रयोग किए जाते हैं, क्योंकि एक व्यक्ति का भुगतान अर्थव्यवस्था में दूसरे व्यक्ति की आय बन जाता है। बिना किसी आर्थिक क्रिया के, ध्यान दें, बिना किसी आर्थिक क्रिया के, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, बिना किसी आर्थिक क्रिया के प्राप्त होने वाली आय को ही हम क्या कहते हैं? हस्तांतरण आय। यानी कि बिना कोई एक्टिविटी किए, आपने कोई इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं की है, किसी वस्तु या सेवा का निर्माण नहीं किया है, फिर भी आपको अगर पैसे प्राप्त हो जाए तो ये क्या है? हस्तांतरण आय। ये अनुत्पादक क्रियाएँ होती है। क्रियाएँ दो प्रकार की होती है, उत्पादक क्रिया और अनुत्पादक क्रिया। तो ये अनुत्पादक क्रियाएँ होती है क्योंकि इनका संबंध वस्तुओं और सेवाओं के प्रवाह से नहीं होता है। इससे किसी भी प्रकार की वस्तुओं और सेवाओं के प्रवाह में वृद्धि नहीं हुई है, इसलिए इन सबको क्या कहेंगे हम? हस्तांतरण आय। और इसी कारण इसलिए इन्हें राष्ट्रीय आय में नहीं जोड़ा जाता है। किसी भी प्रकार के हस्तांतरण भुगतान या हस्तांतरण आय को राष्ट्रीय आय में नहीं जोड़ा जाता है। आगे बढ़ते हैं। हस्तांतरण आय केवल एक तरफा या एक पक्षीय हस्तांतरण होता है। एक पक्षीय मतलब कि एक पक्ष दूसरे को हस्तांतरण करता है, जिसके अंतर्गत आय का एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति की ओर हस्तांतरण होता है। यहां एक व्यक्ति ने दूसरे व्यक्ति की ओर आय का हस्तांतरण किया, लेकिन बदले में उसे कुछ भी प्राप्त नहीं हुआ है, इसलिए उसे एक पक्षीय हस्तांतरण कहते हैं।
यहाँ आय का किसी प्रकार से कोई सृजन नहीं होता है। यह आय परिवार, उद्यम तथा सरकार को एक दूसरे से प्राप्त होती है। अर्थात परिवार सरकार को ट्रांसफर कर सकते हैं, सरकार उद्यमी को, उद्यम परिवार को या सरकार परिवार को। तो ये सब एक, ये तीनों जो सेक्टर हैं, तीनों जो क्षेत्र हैं, वो एक दूसरे की तरफ ट्रांसफर करते रहते हैं, एक पक्षीय हस्तांतरण। आगे बढ़ते हैं। हस्तांतरण आय को दो भागों में बांटा गया है, चालू हस्तांतरण आय एवं पूंजीगत हस्तांतरण आय। चालू हस्तांतरण आय को करंट Transfer Income कहते हैं। जब वर्तमान आय एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति की ओर ट्रांसफर की जाए तो उसे हम चालू हस्तांतरण या करंट Transfer Income कहते हैं। जैसे देखिए, वृद्धावस्था पेंशन, ये एक हस्तांतरण आय है। आपसे एग्जाम में केवल इतना ही पूछा जाता है कि क्या ये हस्तांतरण आय है, क्या ये राष्ट्रीय आय में जुड़ेगी, तो आप ये जरूर ध्यान रखना कि ये पॉइंट्स आपको ध्यान हो। वृद्धावस्था पेंशन हस्तांतरण आय होने के कारण राष्ट्रीय आय में नहीं जुड़ेगी। ऐसे ही छात्रवृत्ति भी हस्तांतरण आय है, राष्ट्रीय आय में नहीं जुड़ेगी। बेरोजगारी भत्ता, जितने भी प्रकार का बेरोजगारी भत्ता है, ये सब हस्तांतरण आय माना जाएगा। प्राकृतिक आपदा आई, कोई बाढ़ आई, कोई भूकंप आया, किसी भी समय अगर सरकार द्वारा कोई राशि दी गई है, राहत राशि, तो वो भी राष्ट्रीय आय में नहीं जुड़ेगी। लॉटरी से प्राप्त आय है, उसे भी राष्ट्रीय आय में नहीं जोड़ा जाएगा। कोई भिखारी को दिया गया भोजन, ये भी राष्ट्रीय आय में नहीं जुड़ेगा। पुराने घर की बिक्री से प्राप्त आय, ये भी राष्ट्रीय आय में नहीं जुड़ेगी। राष्ट्रीय ऋणों पर ब्याज, ये भी नहीं जुड़ता है राष्ट्रीय आय में। विभिन्न दुर्घटनाओं में सरकार द्वारा दिया गया मुआवजा, इसे भी राष्ट्रीय आय में नहीं जोड़ा जाता है। भूमि बेचने से कोई आय प्राप्त हुई है तो ये भी राष्ट्रीय आय में नहीं जुड़ती है। कृषि यंत्रों पर कोई सब्सिडी दी गई है, सरकार द्वारा दी जा रही समस्त सब्सिडी हस्तांतरण आय है। आयकर एक हस्तांतरण आय है। तो ये सब हस्तांतरण आय के उदाहरण है और इन्हें हस्तांतरण आय के कारण राष्ट्रीय आय में नहीं जोड़ा जाता, क्योंकि इनसे किसी भी प्रकार की आर्थिक क्रिया नहीं हुई है। आगे बढ़ते हैं। फिर है पूंजीगत हस्तांतरण आय, कैपिटल Transfer Income. जब पुरानी बचत या संपत्तियों में से आय का हस्तांतरण हो तो उसे हम पूंजीगत हस्तांतरण भुगतान के रूप में जानते हैं। जैसे संपत्ति कर, उत्तराधिकार कर, पूंजीगत लाभ कर या शेयर बाजार से होने वाली आय भी एक हस्तांतरण आय का ही अंग है। ये सब जो अभी हमने दोनों उदाहरण पहले देखे और ये उदाहरण देखे, ये सब उदाहरण हस्तांतरण आय के हैं और इन्हें राष्ट्रीय आय में नहीं जोड़ा जाता क्योंकि ये सब Transfer Income होती है। एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को ट्रांसफर करता है ये सारी पेमेंट बिना किसी गुड्स एंड सर्विसेज के फ्लो के।
उम्मीद है आपको ये हस्तांतरण आय वाला टॉपिक छोटा है लेकिन समझ में आया होगा। इससे आप ध्यान रखें कि राष्ट्रीय आय में कभी भी हस्तांतरण आय को जोड़ा नहीं जाता है, क्योंकि इनसे किसी प्रकार की आर्थिक क्रिया उत्पन्न नहीं हुई है, वस्तुओं और सेवाओं के प्रवाह में कोई वृद्धि नहीं हुई है। आपको अगर कंटेंट अच्छा लगा हो तो जल्दी से मुझे Subscribe कर लीजिए। बहुत-बहुत धन्यवाद।